हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, इस समय मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बीए तृतीय वर्ष का इतिहास और प्रथम प्रश्न पत्र और तृतीय प्रश्न पत्र, यानी कि फर्स्ट पेपर और थर्ड पेपर मैंने आपका वेरी शॉर्ट क्वेश्चन करा दिया है। तो मैंने कहा था जो सेकंड पेपर है यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र है उसमें विश्व इतिहास दिया, यानी कि विश्व इतिहास से संबंधित हमें कुछ प्रश्न करने हैं। तो आज मैं आपको विश्व इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न यानी कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन कराऊंगा जो कि अनसॉल्व में मिल जाएंगे, मतलब previous year paper में आ चुके हैं वो सारे क्वेश्चन, तो वही मैं कराऊंगा। और जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो मैं आपको दूसरे चैनल पे इसके बाद पढ़ाने वाला हूँ। कुछ क्वेश्चन मैंने करा भी दिए हैं और ऑनलाइन स्टडी बाय विशंबर जो हमारा दूसरा चैनल है वहाँ पर मैं आपको पढ़ाऊँगा लॉन्ग क्वेश्चन। तो सबसे पहले चलिए हम शॉर्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अब ये जो विश्व इतिहास है, तीन चार वीडियो आएंगी, इसमें आपका जो विश्व इतिहास वाला पूरा क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाएगा, मतलब वेरी शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। तो इसकी जो नंबरिंग है वो सेम रहेगी, मतलब फर्स्ट थर्ड का जो नंबर था उसी के अनुसार ही चलेगा। तो मैंने आपको कुल मिलाकर अभी अगर फर्स्ट और थर्ड की बात करें तो मैंने आपको बयासी क्वेश्चन करा दिए थे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन। तो तिरासी नंबर से हम लोग को विश्व इतिहास में करना है। यानी कि अगर विश्व इतिहास का देखें तो पहला क्वेश्चन है, टोटल देखें तो तिरासी नंबर का क्वेश्चन है। पूछा था दो नंबर में कि राष्ट्र संघ क्या है। तो देखिए दो चीज़ें यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, अगर आपसे पूछे राष्ट्र संघ और अगर आपसे पूछे संयुक्त राष्ट्र संघ तो दोनों में अंतर है। प्रथम विश्व, थोड़ा सा समझ लीजिए फिर मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, प्रथम विश्व युद्ध जब समाप्त हुआ तो उसके बाद शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए राष्ट्र संघ का निर्माण किया गया, लेकिन ये शांति व्यवस्था स्थापित नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि दूसरा विश्व युद्ध हो जाता है। अगर ये शांति व्यवस्था स्थापित कर लेता तो दूसरा विश्व युद्ध नहीं होता। तो दूसरा विश्व युद्ध जब हो जाता है और उसकी समाप्ति होती है तो उसके बाद संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण किया जाता है। यानी प्रथम विश्व युद्ध के बाद शांति स्थापना के लिए राष्ट्र संघ का निर्माण किया, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शांति स्थापना के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण किया गया। दोनों में अंतर है। तो यहाँ बात कर रहा है वो संयुक्त राष्ट्र संघ की नहीं, यहाँ कर रहा है बात वो राष्ट्र संघ की। तो इसको पढ़ते हैं। देखिए, राष्ट्र संघ अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और शांति के लिए बनाया गया एक संगठन था, जिसे इस उद्देश्य से बनाया गया था कि प्रथम विश्व युद्ध के जैसी घटना, यानी प्रथम प्रथम विश्व युद्ध जैसी घटना दोबारा फिर कभी ना हो और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विवादों का निपटारा बातचीत से किया जा सके। प्रथम विश्व युद्ध के अंत में सहयोग शक्तियों, सहयोग शक्ति मतलब अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस, इनको कहते हैं सहयोग शक्ति या इनको मित्र राष्ट्र भी कहते हैं। तो इन्हीं की पहल पर 10 जनवरी 1920 को राष्ट्र संघ स्थापित किया गया था तथा 19 अप्रैल 1946 को औपचारिक रूप से भंग कर दिया गया। क्यों?
छियालीस में क्यों भंग किया गया? क्योंकि इसके पहले एक वर्ष पहले पैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हो गई थी। तो जब संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई तो राष्ट्र संघ को भंग कर दिया गया। ओके, तो इतना आपको लिखना है, आपको दो नंबर मिल जाएंगे कि भाई प्रथम विश्व, थोड़ा सा आपको ऐसे दिमाग लगाना है, प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो तबाही हुई थी, जो विनाश हुआ था, तो ऐसा विनाश और तबाही दोबारा ना हो, इसके लिए एक ऐसा संगठन बनाया गया जो शांति व्यवस्था को कायम रखे। और अगर आपको डेट याद रहे तो डेट भी लिख दीजिए, दस जनवरी उन्नीस सौ बीस को बनाया गया था, इसे ही राष्ट्र संघ कहा गया। बस। अब देखिए एक यहाँ पर आता है सुरक्षा परिषद। तो मैंने आपको बताया कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को बनेगा, उसी का एक अंग है सुरक्षा परिषद। ओके, सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र संघ के छः प्रमुख अंगों में से एक अंग है। संयुक्त राष्ट्र संघ के टोटल छः अंग हैं, मैं आपको पढ़ाऊंगा लॉन्ग क्वेश्चन में, तो उसमें एक अंग है सुरक्षा परिषद। इसको बोलते हैं यू एन, यू एन। तो इसका उत्तरदायित्व क्या है? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना। इसे विश्व का सिपाही भी कहते हैं क्योंकि वैश्विक शांति और सुरक्षा का उत्तरदायित्व इसी के हाथ में है। वैश्विक मतलब इंटरनेशनल, ओके, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और शांति का उत्तरदायित्व सुरक्षा परिषद के हाथ में, नाम ही इसका है सुरक्षा परिषद। तो इसका काम ही है सुरक्षा और शांति स्थापित करना, इसलिए इसे विश्व का सिपाही कहते हैं। और इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं, पाँच होते हैं स्थायी यानी परमानेंट और दस होते हैं टेम्पोररी यानी कि अस्थायी। ये देखिए, पाँच स्थायी सदस्य चीन, रूस, अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, और दस अस्थायी सदस्य हैं, मतलब टेम्पोररी सदस्य हैं ये दस। अस्थायी सदस्य दो वर्षों के लिए चुने जाते हैं और ये जो है पांच सदस्य ये हमेशा के लिए चुन लिए गए हैं। ये जो सदस्य हैं ये हमेशा के लिए हैं, इनको कोई हटा नहीं सकता। और ये जो दस अस्थायी सदस्य होते हैं दो वर्ष बाद हटा दिए जाते हैं। तो भारत की कोशिश यही है कि भारत स्थायी सदस्य बन जाए। इसमें भारत क्या है? अस्थायी सदस्य है। भारत चाहता है कि स्थायी सदस्य बन जाए और स्थायी सदस्य बन, बन जाएगा भारत तो उसको वीटो पावर प्राप्त हो जाएगा। इन पांचों देशों को महाशक्ति कहा जाता है, इनको वीटो पावर प्राप्त है। और भारत इसी प्रयास में है कि ये वीटो पावर हमको भी मिल जाए, हम भी स्थायी सदस्य बन जाए। लेकिन चार देश तो साइन कर रहे हैं यानी एग्री हैं, चाइना इस पर एग्री नहीं है। चाइना कह रहा है कि हम साइन नहीं करेंगे, मतलब कुछ कारण बता रहा है, लेकिन चाइना एग्री नहीं है। चाइना अगर एग्री हो जाए तो पांचों देश एग्री हो जाएंगे, तो फिर भारत इसका स्थायी सदस्य बन सकता है।
तो यहाँ पर मैंने आपको दो क्वेश्चन अभी तक बताए हैं। फिर यहाँ तीसरा क्वेश्चन है, वाइमर गणतंत्र क्या है। टोटल देखेंगे तो पचासी नंबर का प्रश्न है। वाइमर गणतंत्र इतिहासकारों द्वारा जर्मनी की उस प्रतिनिधि लोकतांत्रिक संसदीय सरकार को वाइमर गणतंत्र कहा जाता है जिसने जर्मनी में प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1919 से लेकर 1933 ईस्वी तक शाही सरकार के बदले में कार्यभार संभाला था। पहले मैं पढ़ा देता हूँ फिर समझाता हूँ। प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1918 में यह गणतंत्र जर्मन क्रांति की देन थी। 1933 में एडोल्फ हिटलर ने वाइमर गणतंत्र को हटाकर निरंकुश अधिनायक तंत्र की स्थापना की। समझ लीजिए एक मिनट में इसको। प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 18 तक लड़ा गया, 1914 से लेकर 1918 तक। तो उस युद्ध में जर्मनी पराजित हो गया प्रथम विश्व युद्ध में। जब जर्मनी पराजित हो गया तो जर्मनी के जो शासक थे इन पर बहुत ज़्यादा दबाव आ गया जर्मन जनता का, तो इन्होंने इस्तीफा दे दिया। यानी कि जर्मनी में जो शासक शासन कर रहा था उसने त्यागपत्र दे दिया और उस समय जर्मनी की राजगद्दी खाली हो गई। अब वहाँ पर गणतंत्रीय सरकार बन गई। उसी सरकार को कहा गया वाइमर गणतंत्र। तो वही यहाँ पर लिखा, शाही सरकार यानी कि जो राजतंत्र था, जो शासक था वो चला गया, राजतंत्र खत्म हो गया और अब वहाँ पर जो कार्यभार संभाला वो कौन सी सरकार थी, गणतंत्रीय सरकार थी, उसी को कहा गया वाइमर गणतंत्र। तो बाद में वाइमर गणतंत्र में बहुत सारी कमियाँ आ जाती हैं, तो इसको कौन हटा देता है, हिटलर हटा देता है 1933 में। फिर हिटलर वहाँ पर तानाशाही की स्थापना कर देता है। फिर उसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध होता है, पूरी कहानी चलती है। तो पूरी कहानी नहीं लिखनी, बस इतना ही आपको लिखना है। ये देखिए उसी से संबंधित ये आ गया क्वेश्चन, नाजीवाद। इसकी स्थापना हिटलर ने की थी। जो हिटलर ने अधिनायक तंत्र की स्थापना जर्मनी में 1933 में की थी। यहाँ पर देख लीजिए, उसी से रिलेटेड प्रश्न है। यहाँ पर लिखा है 1933 में एडोल्फ हिटलर ने वाइमर गणतंत्र को हटाकर निरंकुश अधिनायक तंत्र की स्थापना की। तो ये जो निरंकुश अधिनायक तंत्र है इसी को कहा गया नाजीवाद। तो इसको भी इसी से समझ लीजिए। नाजीवाद या नाज़ीवाद जर्मनी के तानाशाह एडोल्फ हिटलर की विचारधारा थी। कट्टर जर्मन राष्ट्रवाद, देश प्रेम, विदेश विरोधी, आर्य और जर्मन हित इस विचारधारा के मूल अंग हैं। नाजीवाद को मानने वाले लोग यहूदियों से नफरत करते थे। जब जर्मनी ने सॉरी जब जर्मनी में हिटलर ने अधिनायक तंत्र की स्थापना की तो लाखों की संख्या में यहूदियों को मार दिया गया और बहुत को देश से बाहर जाने के लिए मजबूर किया गया। अब यहूदी विरोधी क्यों थे? ये जो जर्मनी के लोग थे यहूदियों का विरोध क्यों कर रहे थे, हिटलर नफरत क्यों कर रहा था? इसलिए क्योंकि इनका मानना है, जर्मन वासियों का मानना है कि जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो यहूदियों ने देश के खिलाफ षड्यंत्र किया और देश के विरुद्ध जाकर के दुश्मनों का साथ दिया।
ओके, हिटलर ने समझाया लोगों को कि ये जो यहूदी हमारे देश में रह रहे हैं ये हमारे देश के खिलाफ जा कर के दुश्मनों के साथ मिल गए थे जब हमारा देश युद्ध लड़ रहा था। इसलिए जब हिटलर की मतलब तानाशाही सरकार बनी तो हिटलर ने बहुत सारे यहूदियों को मरवा दिया, कटवा दिया, मतलब गैस चैम्बरों में ठूंस ठूंस के भर दिया और उसमें जहरीली गैस छोड़ी, बहुत सारे कारनामे करता है इनको मरवाने के लिए। फिर ये जो आज का लास्ट प्रश्न है, यूनेस्को। यूनेस्को क्या है? देखिए, सबसे पहले तो यूनेस्को का आप फुल फॉर्म जानिए, पूरा नाम United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. अब इसको हिंदी में कन्वर्ट करेंगे तो देखिए, यूनाइटेड का मतलब संयुक्त, नेशंस का मतलब राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र, एजुकेशनल मतलब शैक्षिक, साइंटिफिक वैज्ञानिक, कल्चरल सांस्कृतिक, ऑर्गेनाइजेशन संगठन। फिर यहाँ पर आपको इसके बारे में कुछ लिख देना है कि इसकी स्थापना कब हुई, इसका क्या काम है, उद्देश्य क्या है। देखिए, यह संयुक्त राष्ट्र संघ की एक विशेष एजेंसी है। एजेंसी मतलब संस्था। 16 नवंबर 1945 को इस संस्था या फिर इस एजेंसी की स्थापना की गई। 16 नवंबर 1945 को यूनेस्को की स्थापना की गई। इसका मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में है। पेरिस फ्रांस की राजधानी है। भारत 1946 से यूनेस्को का सदस्य है, यानी कि 1946 में भारत इसका सदस्य बना। यूनेस्को मुख्यतः शिक्षा, प्राकृतिक विज्ञान, सामाजिक एवं मानवीय विज्ञान, संस्कृति एवं सूचना व संचार के जरिए अपनी गतिविधियां संचालित करता है। वह साक्षरता साक्षरता बढ़ाने वाले कार्यक्रमों को प्रायोजित करता है और वैश्विक धरोहर की इमारतों और पार्कों के संरक्षण में भी योगदान करता है। मतलब यूनेस्को एक संगठन है। बेसिकली आप ये जान लीजिए कि अगर कोई इमारत, कोई स्थल यूनेस्को में शामिल हो गया तो युद्ध के दौरान कोई भी देश उस स्मारक पर आक्रमण नहीं करेगा। जैसे मान लीजिए ताजमहल यूनेस्को में शामिल है, तो अगर इंडिया पाकिस्तान का युद्ध हो जाता है तो पाकिस्तान को ये अनुमति नहीं है कि वो कि वो मतलब ये जो हमारा ताजमहल है उस पर आक्रमण कर दे। जो चीज़ यूनेस्को में शामिल हो जाती है उस पर किसी को आक्रमण करने का अधिकार नहीं है। अगर वो करता है तो सारे राष्ट्र उसके विरुद्ध हो जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी बात होती है, यूनेस्को का बहुत सारा काम है। तो मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन, चार, टोटल पाँच क्वेश्चन आज के इस फर्स्ट वीडियो में मैंने लिए हैं विश्व इतिहास के। आगे मैंने कहा तीन चार को मतलब तीन चार वीडियो और आएंगे, बस ये आपका कंप्लीट हो जाएगा वेरी शॉर्ट वाला जो सेक्शन है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।